Hey guys, good morning, welcome back to a fresh video. आज के इस वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे, that is hostel life versus day scholar. आप लोगों को hostel Choose करना चाहिए या फिर आप घर पे रह के बाहर पीजी वगैरह लेके जाना चाहिए। और जिन लोगों का कॉलेज जिस सिटी में है वो तो ऑब्वियसली day scholar ही रहेंगे। तो Engineering First Year का जो ये डिसीजन है बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। और मैं hostel में रह चुका हूँ यार, I can tell you a huge portion of hostel life क्या होता है, कैसे होता है। एक वीडियो में मैंने बना रखा है, अगर आप जाके उसको चेक करोगे, my first year hostel life experience, Akash Dash hostel आप सर्च कर दो, यहाँ पे वीडियो आ जाएगा I guess. ये रहा my first year of hostel life experience, इसको आप देख लेना। तो मेरा पर्सनल hostel का कैसा एक्सपीरियंस रहा वो आपको पता चल जाएगा। साथ में hostel जाने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ें, सामान वगैरह लेना है, इसमें चेकलिस्ट में बता चुका हूँ। तो इस वीडियो में, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या एक्चुअली hostel life और day scholar में डिफरेंस होता है। तो पहले बात कर लेते हैं यार स्टूडेंट्स की, कितने तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। यहाँ पे तीन तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। तो पहला कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स कौन होता है, जो कि कम्प्लीटली डिफरेंट सिटी से या फिर डिफरेंट स्टेट से आ रहा है जहाँ पे कॉलेज है, पहला कैटेगरी। तो यहाँ पे डिफरेंट सिटी और स्टेट हो गया। दूसरा कैटेगरी है जो कि जिस सिटी में उसका घर है उसी सिटी में उसका स्कूल है, तो सेम सिटी सेम कॉलेज है ना, सेम सिटी करते हैं। अब यहाँ पे तीसरे कैटेगरी के स्टूडेंट्स आते हैं जो कि भले डिफरेंट सिटी से आ रहे हो, डिफरेंट स्टेट से आ रहे हो, बट उसी सिटी में आके बाहर घर लेके रहना चाहते हैं, तो वो लोग day scholar कहलाएंगे। समझ पा रहे हो? तो यहाँ पे different city but stay outside, भले वो डिफरेंट सिटी से हो बट आके कॉलेज के बाहर पीजी लेके, या फिर पीजी मतलब पेइंग गेस्ट होता है, पीजी में या फिर फ्लैट लेके, घर लेके वहाँ पे रहना प्रेफर करते हैं। तो ये तीन कैटेगरी के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले यार फर्स्ट कैटेगरी जो कि डिफरेंट सिटी या डिफरेंट स्टेट से जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका कॉलेज दिल्ली में है और आप बिलोंग करते हो उत्तर प्रदेश से, और उत्तर प्रदेश से आपको जाना है दिल्ली वाले कॉलेज में, तो वहाँ पे कैसे रहोगे? पहला ऑप्शन आता है कि आप hostel प्रेफर करोगे। तो जनरली ये बच्चे क्या प्रेफर करते हैं, hostel प्रेफर करते हैं। और ये जो सेम सिटी वाले होते हैं ये तो day scholar हो ही जाते हैं, और जो लास्ट वाले होते हैं ये वाले वापस जो बाहर पीजी या रेंट, रेंट बोल सकते हो, फ्लैट में बोल देता हूँ, फ्लैट निकाल के रहते हैं। तो जो hostel में रहते हैं यार, लाइफ बहुत मज़ेदार होता है, सही में बहुत मज़ेदार होता है जो day scholar के कंपैरिजन में। काफ़ी लोग बाद में जाकर रिग्रेट करते हैं, काश मैं hostel में रह लेता, hostel वाला ज़िंदगी जी लेता। बट ये क्यों होता है उसको भी थोड़ा सा समझते हैं।
Hostel में आप डिफरेंट स्टेट के डिफरेंट सिटी के बच्चों से मिलते हो, फर्स्ट पॉइंट हो गया। वो तो day scholar भी मिलता है, but day scholar only during the college period मिलता है। कॉलेज का ड्यूरेशन कितना होता है यार आपका? सुबह से सपोज आठ बजे से क्लास होता है, तीन चार बजे तक आप मान लो, पाँच बजे तक भी मान लो, मैं मैक्सिमम लेके चल रहा हूँ। जिन लोग का दस बजे शुरू होता है उन लोग का पाँच बजे तक चलता है, और जिन लोग का आठ बजे शुरू होता है उन लोगों का तीन साढ़े तीन बजे तक चलता है। बट मैं पूरा ही स्ट्रेच मान लेता हूँ आठ बजे से पाँच बजे तक। कितने घंटे हो गए? एट टू फाइव। और इसको अगर मैं लिख लूँ एट ए एम और इधर नाइन पी एम, नौ दस ग्यारह बारह, बारह बजे तक चार घंटे हो गए और पाँच घंटे, नाइन आवर्स टोटल होते हैं। कितने होते हैं? नौ घंटे का ये शेड्यूल रहता है आपका। तो इन नौ घंटों में आप दोस्तों से कितने देर एक्चुअल में खुल के बात कर पाते हो? नौ घंटे से बीच में लंच ब्रेक एक घंटा निकाल लो और एक आध फ्री पीरियड भी मिल जाते हैं, तो nine hours minus three hours आप निकाल लो, थ्री आवर्स, तो कितने बचे? सिक्स आवर्स बचे। सिक्स आवर्स तो आप क्लास करते हो, बाकी जो थ्री आवर्स है आपके पास फ्री टाइम बचता है। तो वो तीन घंटे में रोज़ मिलके भी आप कितना ही जान लोगे। इंजीनियरिंग कॉलेज वैसे भी आपका फाइव डेज से वीक होता है क्लास, तो आप कितने घंटे फ्री मिले? थ्री इंटू फाइव यानी कि फिफ्टीन आवर्स आप मिल रहे हो एक हफ्ते में। बट एक हॉस्टल स्टूडेंट का सोचो, हॉस्टल में वो क्लास ख़त्म होने से लेकर अगले दिन सुबह तक वो हॉस्टल में ही रहता है। बु-, बुरा लगता मैं अगर वर्ड यूज़ कर लेता कि हॉस्टल में ही पड़ा रहता है, क्योंकि मैक्सिमम लोग हॉस्टल में ही पड़े रहते हैं, ज़्यादा कुछ उतना काम करने को होता नहीं है। मैं बताऊंगा सब चीज़ है ना, आराम से बताऊंगा आपको, पूरा डिटेल कंपैरिजन दूंगा, क्योंकि मैं रह चुका हूं तो आपको रियल कंपैरिजन मिल रहा होगा। चार साल में से दो साल मैं हॉस्टल में रहा हूँ, दो साल तो work from sorry work from home बोल रहा हूँ, ऑनलाइन क्लास की वजह से, कोविड की वजह से घर से गया। बट जितना भी टाइम मैं हॉस्टल में रहा बहुत मस्ती मजाक हुआ है। क्लिप्स वगैरह मैं अभी यूज़ नहीं कर सकता, वीडियो वगैरह। आप हॉस्टल में जानते हो यार कैसे कपड़े होते हैं, और वो चीज़ मैं बिना परमिशन का दिखा दूँ तो फिर लड़ जाएंगे। कोई बात नहीं, मैं आपको कभी मौका मिले परमिशन लेके तो बाद में दिखा दूंगा कि आप देखना चाहते हो, ज़्यादा डिमांड करो तो मैं कमेंट दिखाऊंगा अपने दोस्तों को कि भाई प्लीज़ यार तेरा वीडियो यूज़ करने दे, और मेरे दोस्त लोग, सॉरी मेरे स्टूडेंट्स लोग यूट्यूब में सब्सक्राइबर्स लोग पूछ रहे हैं। तो टाइम की बात करते हैं। बहुत ज़्यादा टाइम आपको क्लियरली पता चल गया, पाँच बजे के बाद से अगले दिन सुबह आठ बजे तक, यानी कि आप चौबीस घंटे से बस ये नौ घंटा निकाल लो, कितना होगा? Twenty four minus nine is equals to fifteen hours. तो पंद्रह घंटे टाइम मिल जाता है अपने आसपास स्पेंड करने में। पूरे हफ्ते में एक day scholar को जितना टाइम स्पेंड करने के मिलता है, बाकी बच्चों को पंद्रह घंटे मिल जाता है एक दिन में। हाँ, पंद्रह घंटे में आप पूरे घंटे ना बात करो, पूरे घंटे अवेलेबल ना हो, जो कि आप तीन घंटे में जो आप बात करेगा कोई स्टूडेंट, वो तीन घंटा भी तो पूरा बात नहीं करेगा। पंद्रह घंटे से आप सोना, खाना पीना, घूमना भी निकाल लो, बहुत सारा टाइम बचता है आपस में डिस्कशन करने के लिए। अब पेरेंट्स लोग भेजते हैं hostel इसीलिए क्योंकि वो लड़का पढ़े आपका, बट क्या hostel में सच में पढ़ाई होता है? हाँ, पढ़ाई होता है। पढ़ाई के अलावा और भी पचास तरह की चीज़ें होते हैं। क्या क्या होता है, अच्छा चीज़ बुरा चीज़ सब बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो पेशेंस के साथ सुनिए, पूरा एंड तक देखना वीडियो। सबसे पहले यार यहाँ पे आपको थोड़ा सा रूटीन आपको खुद को बनाना पड़ता है। आ, मैं शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा सिंसियर था, बाद में जाके थोड़ा बिगड़ गया रूटीन, बताता हूँ मैं। फर्स्ट ईयर में जब hostel में गया, घर से जा रहा हूँ तो मम्मी पापा का बहुत टेंशन होता है, मम्मी का खास करके ज़्यादा टेंशन होता है, टाइम से ये खाएगा कि नहीं, इसका तबीयत ख़राब हो जाएगा तो फिर कौन इसका ख्याल रखेगा, कैसे उठेगा, फिर कॉलेज कैसे जाएगा, पढ़ाई कैसे करेगा, अपने कपड़े खुद को कैसे धोएगा और खाना कैसे क्वालिटी का मिलेगा। बहुत सारा ऐसे सवाल रहता है पेरेंट्स के मन में, जो कि आप लोग को भी लगेगा। बट आप देखोगे आपके चारों तरफ जितने भी लोग हैं ना, सब तो वही कर रहे हैं, वही खाना खा रहे हैं, वही जगह पे मतलब वॉशरूम जा रहे हैं, फिर वही कपड़ा धो रहे हैं और वही क्लास जा रहे हैं। तो फिर आपको थोड़ा सा फैमिलिया फैमिलियरिटी महसूस होगा कि हाँ मैं फैमिलियर हूँ इन लोगों से, हम लोग सेम चीज़ शेयर करते हैं, भले डिफरेंट स्टेट से हो, डिफरेंट कल्चरल से हो और डिफरेंट अपब्रिंगिंग से हो, बट ये चीज़ हमारा एक कॉमन है कि हम लोग सेम एनवायरनमेंट में रहते हैं, भले कोई कितना अमीर हो, कोई कितना एवरेज मिडिल क्लास फैमिली से हो, ओके। और एट द सेम टाइम जो day scholar होता है वो तो सुबह जाएगा स्कूल कॉलेज अटेंड करके आ जाएगा, उसका सोशल लाइफ फ्रेंड सर्कल उतना नहीं बढ़ता है। जो day scholar day scholar जो लोकलाइट्स होते हैं वो आपस में दोस्ती बना लेते हैं, क्योंकि वो बस से ट्रैवल करके आते हैं काफ़ी बार। आप शुरू शुरू में बस में ट्रैवल करते हैं, धीरे धीरे जैसे सीनियर होते हैं तो वो लोग अपना बाइक स्कूटी लेके आ जाते हैं या फिर कार लेके आ जाते हैं, या पेरेंट्स ड्रॉप कर लेते हैं, घर पे कोई वर्कर है वो ड्रॉप कर लेते हैं, वैसा होता है। बट शुरू शुरू में तो वो बस से ही आते हैं, आखिरी में भी काफ़ी लोग बस से ही आते हैं। जो स्कूल बस होता है, कॉलेज बस होता है, कॉलेज बस से वो लोग ट्रैवल करते हैं। तो बस के ड्यूरेशन में काफ़ी लोग को प्यार होता है और जूनियर से थोड़ा सा मोहब्बत हो जाता है, अपने बैचमेट से कोई अच्छी लगी अच्छी दिखी तो चलो उससे थोड़ा बात करते हैं, अप्रोच करते हैं। रियलिटी बता रहा हूँ, होता है ये भाई साहब, ओके। तो इसके अलावा दोस्ती भी होता है, लड़का लड़का बात कर रहे हैं, लड़की लड़की बात कर रहे हैं, और कौन सा स्कूल था तेरा, हम लोग सेम सिटी में थे, कैसे मिले नहीं, चलो कोई बात नहीं अभी मिलते हैं बात करते हैं, आपका कौन सा ब्रांच मिला है, क्या सेक्शन में आप पढ़ाई करो, आपके टीचर कैसे पढ़ा रहे हैं, ऐसे कॉमन टॉपिक से बातचीत शुरू होता है। और ये आप फेस करोगे, कुछ ही दिनों में आपका क्लास शुरू हो जाएगा ना, आप ये चीज़ फेस करोगे। और बातचीत करना बहुत ज़रूरी है, भले वो हॉस्टलाइट हो लोकलाइट हो। अगर आप day scholar हो, अपने अंदर ईगो मत रखना कि मैं तो day scholar हूँ, मेरा घर है यहाँ पे, मैं पेरेंट्स के साथ रहता हूँ, यहाँ पे जो लड़का है ये hostel में रहता है, इसके मम्मी पापा से बहुत हज़ारों किलोमीटर सैकड़ों किलोमीटर दूर रहता है। भाई पंगा मत लेना hostel से, क्योंकि hostel वाले बच्चों का ना अपना एक गैंग बन जाता है, अपना एक ग्रुप बन जाता है। जब hostel बच्चे अपने रास्ते पे आ जाएंगे ना, तो फिर day scholar आप कितने भी जुगाड़ कर लो, आप hostel के बच्चों से नहीं टिक पाओगे। This is the fact. यहाँ पे बहुत कल्चरल डाइवर्सिटीज़ होता है hostel में, डिफरेंट कल्चर से आते हैं ना, तो फिर लेन देन करके बातचीत करके बहुत सारा चीज़ वो लोग सीखते हैं एक दूसरे से और बॉन्डिंग बन जाता है। और hostel एक ऐसा टाइम है जो कि आप लंबे टाइम के लिए दोस्त बनाते हो आपके लाइफ में ना, बहुत लंबे friends, long term friends, strong friends बनेगा आपके hostel life में। Day scholar में आप तो स्कूल से डायरेक्ट आ गए, आपको स्कूल भी जैसे मॉर्निंग जाते थे इवनिंग को आते थे, उसी तरह आप कॉलेज को भी मॉर्निंग को जाओगे इवनिंग को आ जाओगे। बट hostel में आप रहते हो, you sacrifice a lot, आप अपना घर छोड़ के जा रहे हो, इतने दूर जा रहे हो, तो आप सोच सकते हो यार कि कितना डिफिकल्ट होता होगा। ओके गाइस, थोड़ा सा बीच में कट हुआ था, चलो ठीक है मैं वापस बोलता हूँ कि बहुत सैक्रिफाइस करके आते हैं यहाँ के स्टूडेंट्स जो hostel में रहते हैं, बॉन्डिंग भी बनता है साथ में। और क्या चीज़ें होता है, देखो स्ट्रगल्स आपका थोड़ा बढ़ जाता है क्योंकि आपके पास अभी मम्मी पापा है नहीं तुरंत जो कि आपको हेल्प करें, जो जब मन किया वो खाना पहुंचा दिए या फिर टेस्ट अच्छा नहीं लगा तो आपको अच्छा खाना दोबारा बना के दे दिए, ऐसा नहीं है। Hostel में जो खाना मिल रहा होगा, मेस में जो खाना मिल रहा होगा, आपको वो खाना पड़ेगा। आजकल तो ऑर्डर वगैरह होता है, जोमेटो स्विगी वगैरह से आप ऑर्डर कर लेते हो, that is possible, but most of the time आपको खाना पड़ेगा hostel का खाना, भले वो कैसा भी बनाओ। आप दो चार गालियाँ भी देते होगे बट फिर भी वही खाना खाओगे। दोस्तों में भी वही बनेगा, यार आज का खाना क्या बना होगा, बेकार बना होगा, खाने का मन नहीं करा होगा, बट फिर भी अल्टीमेटली जाके आप खाओगे क्योंकि भूख लगता है जब ना इंसान कुछ भी खाता है। और यहाँ पे ऐसा है कि टाइमिंग रहता है hostel में, day scholar में टाइमिंग नहीं रहता है। क्या चीज़ का टाइमिंग? आपको hostel के अंदर पहुँचने का टाइमिंग, hostel से बाहर निकलने का टाइमिंग। बट घर पे आप जब हो तो यार कोई टाइमिंग नहीं है वहाँ पे, जब मर्जी की आप बाहर चले गए, रात के दस बजे भी आप बाहर घूम रहे हो, बारह बजे भी आप बाहर घूम रहे हो। Hostel में ऐसा नहीं होता। गर्ल्स hostel में तो ज़्यादातर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होता है, मैंने जितना सुना है बहुत जगह पे, चाहे आप इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ाई कर लो, इंजीनियरिंग की पढ़ाई करो, ये आपका बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रहता है। किसी किसी जगह पे थोड़ा छूट रहता है, बट बॉयज़ लोग के लिए थोड़ा सा छूट रहता है, मैं ये बोल सकता हूँ। बट गर्ल्स लोग के लिए टाइम मीन्स टाइम रहता है, या फिर वरना फ़ाइन चढ़ जाएगा, अपने पेरेंट्स को कॉल करो, उनसे परमिशन लो, एप्लीकेशन लिखवाओ, बहुत सारा चीज़ झमेला हो जाएगा। तो टाइमिंग का ध्यान रखना पड़ेगा hostel में। मेरा एक प्रॉब्लम हुआ था hostel में, बता देता हूँ। जब आप शुरू शुरू में जाते हो ना तो आपको मतलब टाइमिंग का आदत नहीं लगता। आप घर से जिस चीज़ से आप सीख के गए हो, मतलब घर पे क्या कैजुअल रूटीन चलता है, जब भी आप खाना खाओ, तो मैं देर से नहाता था, दो बजे नहाता था अराउंड, और हमारा कैंटीन का टाइम था छुट्टी वाले दिन, संडे की बात करूँ, सैटरडे संडे, दो बजे ढाई बजे कैंटीन बंद हो जाता था। घर पे मैं क्या तीन बजे भी अगर खाऊं तो फिर खाना मिल जाएगा, खाना बन, बना के रखे होंगे। बट hostel में नहीं यार, कैंटीन बंद मीन्स कैंटीन बंद, भले खाना हो फिर भी कैंटीन बंद, आपको खाना नहीं मिलेगा। तो फिर ज़बरदस्ती मैं थोड़ा सा सुबह उठ के, थोड़ा जल्दी उठ के, सुबह मीन्स नहीं कि पूरा पाँच छः बजे उठ रहा हूँ, सात बजे उठ रहा हूँ, वही दस ग्यारह बजे उठ रहा था सैटरडे संडे, और फिर नहा धो के एक दो बजे तक मैं तैयार हो जाता था कि मैं एटलीस्ट खाना खा पाऊँ कैंटीन में। ये भी होता है। और हेल्प करने में hostel वाले फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, day scholar ये मिस आउट करते हैं, ठीक है। तो अल्टीमेटली बेनिफिट तो मैं आपको बताऊंगा कि यार hostel life is the best life, क्योंकि hostel में इतना सारा बेनिफिट मिलता है आपको किसी और चीज़ में किसी और जगह पे नहीं मिलेगा। Day scholar का मुझे इन जनरल कोई बेनिफिट नहीं लगता, बस ये कि आप मम्मी पापा के पास हो। बट लाइफ में तीन चार साल आपको hostel में रहना चाहिए, तभी जाके आप खुद को मैनेज करना, एडजस्ट करना सीखोगे। यहाँ पे फाइनेंशियल पैसा मैनेजमेंट भी होता है, जैसे लिमिटेड पॉकेट मनी दिया गया घर से, तो आप मैनेज करोगे कि इतने पैसे मुझे खर्च करना है, कितना सेविंग्स करना है, कुछ ज़रूरत पड़ा, इंपॉर्टेंट चीज़ लेना पड़ गया, गर्लफ्रेंड के लिए गिफ्ट लेना पड़ गया, है ना। तो उस टाइम पे आप पैसा कहाँ से लाओगे, दोस्त से उधार लोगे तो फिर कितने दिन में उसको चुकाओगे, ऐसा चीज़ आपको करना पड़ेगा, खुद फाइनेंशियल मैनेजमेंट करना पड़ेगा। ओके, एंड uh, मैं बात कर रहा था कि यार hostel में ना हेल्प की बात, एग्ज़ाम टाइम आता है, hostel से ज़्यादा बेनिफिट आपको कहीं नहीं मिलेगा। मैं खुद एग्ज़ाम के टाइम से पहले कभी नहीं पढ़ा, शुरू शुरू में एक दो सेमेस्टर पढ़ा, फिर मैं नहीं पढ़ा। तो मेरे जो फ्रेंड्स होते थे hostel में, जो अच्छा पढ़ाई करते थे, रोज़ पढ़ते थे, उनके पास मैं जाता था कि भाई मुझे समझा दीजिए आप कि क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है, फिर बाकी प्रैक्टिस मैं कर लूँगा। तो दो दो घंटा दो दो घंटा वो करके ऐसे समझा देते थे। टीचर जो बीस घंटे में पढ़ाते थे, hostel में बच्चे वो दो दो घंटे में पढ़ा देते हैं, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है वो आपको समझा देंगे, तो, तो फिर बढ़िया है। और आ, रात में आपका मूवी सीरीज़ वगैरह आप देख सकते हो, Laptop में मस्ती मजाक कर सकते हो, बहुत तरह तरह के बातें कर सकते हो, किसका क्या डेयरिंग काम किया है, किसने किसका क्या मजाक उड़ाया है, वो सभी चीज़ आप hostel में बात करोगे। एंड आपको बर्थडे की बात करते हैं यार, बर्थडे के टाइम पे ना आ, मतलब बहुत ज़ोर का लगता है आपको, जी पी एल बोलते हैं ना, जी पे लात, हाँ वो होता है। फिर बी पी एल बम पे लात, हाँ तो ऐसे लात, फिर हाथापाई मारपीट होता है, मतलब डेंजरस वाला नहीं, बट हाँ ये होता है कि आपको पीठ में पीटेंगे, फिर निशान लग जाएगा, बर्थडे के टाइम पे होता है। लड़कियों में बहुत अच्छा होता है, वहाँ पे डेकोरेशन एंड ऑल करके, और क्या फूल पत्ता जो लाइटिंग कलर फुल, फिर म्यूज़िक लगा के और उसको डेकोरेट करके जो क्राउन होता है उसको पहना के, बहुत अच्छा होता है गर्ल्स hostel में। बट ऑब्वियसली गर्ली फीलिंग्स आएगा ना, वो अच्छा होता है। और स्टेटस वगैरह में डालते हैं, डालते थे जब, अभी भी डालते हैं मेरे जूनियर्स लोग, मेरे स्टेटस में देखता हूँ। बट बॉयज़ में ये सब नहीं, नो डेकोरेशन नथिंग। कॉरिडोर में बुलाओ, लड़के गैदर हो जाएंगे, बीस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पचास भी हो जाएंगे कभी कभार। आपका जितना दोस्ती है, आप अगर कोई सेक्रेटरी हो या फिर किसी क्लब में हेड हो तो फिर और ज़्यादा बच्चे आपसे जुड़ जाते हैं, आपके जूनियर्स भी आ जाएंगे। अगर आप जब सीनियर हो गए, अभी तो आप जूनियर ही हो, हाँ, तो इतने लड़के सब मिलके सेलिब्रेशन करेंगे, केक आपके लिए लाया जाएगा। और फिर बर्थडे में क्या क्या होता है यार, मेरे पास ऐसे ऐसे वीडियोस हैं, मैं आज के डेट में भी देखता हूँ तो मैं हंसी आता है, मज़ा आता है। कल रात को भी एक दोस्त को मैं अपना वीडियो भेज रहा था, उसका ही वीडियो, बर्थडे का वीडियो मेरे पास रह गया था, मैं बैकअप ले रहा था अपने डेटास को। तो फिर डेटा को, डेटास नहीं होता, डेटा डेटम सिंगुलर प्लूरल, तो डेटा को बैकअप ले रहा था, तो उस टाइम पे मैंने उसको वो वीडियो भेज दिया। और फिर वापस याद कर रहे थे hostel life कैसा था, क्या था, बहुत मज़ेदार था। अल्टीमेट कंक्लूजन ये निकलता है, सभी तरह से आप खुद के लाइफ के ओनर बन जाओगे, आप खुद रेस्पॉन्सिबल लेना सीखोगे, कपड़ा खुद धोगे, सैटरडे संडे आप टाइम निकालोगे, कपड़ा धोगे, रोज भी काफ़ी लोग धोते हैं तो रोज भी धो सकते हो, बर्तन वगैरह धोना नहीं पड़ता, कैंटीन में में खाते हो तो वहीं का होता है। रूम में रात को अगर भूख लगता है, खाना बनाओगे आप, खाना बना के खाओगे, दोस्तों से भी सीखोगे कौन क्या खाना बनाता है, कैसा बनाता है। उसके अलावा पैसा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, वो भी आप सीखते हो खुद, साथ में आ, दोस्ती तो करते हो, बहुत क्रॉस कल्चर सीखते हो। कभी घूमने का ज़रूरत पड़ गया तो फिर आप बोल सकते हो कि यार अब तेरा घर यहाँ पे है, मैं एक दिन के लिए स्टे कर सकता हूँ, और वहाँ पे भी हेल्पफुल होते हैं फ्रेंड्स आपके। Day scholar का मुझे ऐसा से उतना बेनिफिट नहीं लगता, और जो लोग पीजी में रहते हैं यार, वो लोग भी बाद में जाके मिस करेंगे hostel life को। hostel में बहुत ज़्यादा ही स्ट्रिक्टनेस है, बहुत बकवास होता है, सिक्योरिटी नहीं है, तब जाके आप पीजी या फिर फ्लैट वगैरह कंसिडर कर सकते हो। That is the third option. और आपको हाँ, बुरी चीज़ बुरी चीज़ मतलब बहुत गंदा आदत लग जाता है काफ़ी लोगों को, बहुत डेविएट हो जाते हैं पढ़ाई वगैरह से, इधर उधर चीज़ों में घुस जाते हैं, तो उसको लिमिट कर दो। मैं बोलूँगा नहीं कि यार पूरा ख़त्म कर दो, वो भी पार्ट है, आपको कुछ टाइम के लिए एंजॉयमेंट मिलता है, बट सब चीज़ चौबीस घंटे उसी में घुसे रहना तो फिर अच्छा नहीं है। वो बस मेरे तरफ से सजेशन रहेगा एज ए सीनियर। बाकी चीज़ आप तो समझदार हो, खुद का दिमाग लगाओ और डिसीजन ले लो। hostel मिलता है डेफिनेटली hostel life को एक्सप्लोर करना। और जिन लोगों का पहली बार hostel होता है, काफ़ी लोग का इलेवेंथ ट्वेल्थ में hostel नहीं था, मेरा जैसे था इलेवेंथ ट्वेल्थ में मेरा hostel नहीं था, डायरेक्टली Engineering First Year में मेरा पहली बार hostel था। बहुत अच्छा लगा यार पहली बार, first time hostel experience was good. मैं थोड़ा डरा हुआ था, मम्मी पापा जब मुझे hostel में छोड़ के जा रहे थे उनके आंखों में पानी आ गया था, रो दिए थे, मुझे भी रोना आ गया तो मैंने भी रो लिया। फिर बाद में एक बार दो बार ऐसे जब छोड़ के गया उसके बाद नॉर्मल लगा, कोई बात नहीं, छुट्टी होगा मैं घर चले जाऊंगा। दशहरा वैकेशन होता था तो फिर मैं घर चले जाता था। फिर एक सेमेस्टर के बाद कुछ ब्रेक ब्रेक होता था, वैकेशन पाँच छः दिन का, तब घर चले जाता था। और जो आसपास के लड़के होते हैं ना, वो भी काफ़ी बार hostel में आके रुकते हैं, सैटरडे संडे होने से घर चले जाते हैं। वो लोग क्या करते हैं, कपड़ा लेके घर चले जाएंगे, कपड़ा धुलवा के फिर वापस संडे नाइट को या फिर मंडे मॉर्निंग को आ जाएंगे hostel. ये कैटेगरी भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। सो आप डिसाइड करो यार कौन सा आपके लिए बेस्ट पॉसिबल कॉम्बिनेशन है। फिर आप मुझे बताना कि आप कौन सा प्रेफर कर रहे हो, कौन से कॉलेज के कौन से hostel में आप जा रहे हो। ओके, कभी मौका मिला तो मैं आपसे मिलने ज़रूर आऊँगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, पहली बार चैनल पे आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिल रहे होंगे अगले वीडियो में, तब तक all the very best and जय हिंद।